दोस्तों अगर आप भी अपने YouTube channel पर video upload करते हो और आपकी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आता है तो इसका मतलब है कि कुछ तो गलती आप कर रहे हो जिसकी वजह से आपकी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहे। आप कुछ तो ऐसी गलती कर रहे हो, क्या आखिर ऐसी गलती कर रहे हो जिसकी वजह से आपकी वीडियो पे व्यूज़ नहीं आ रहा है। YouTube आपकी वीडियो का इंप्रेशंस नहीं भेजा, आपकी वीडियो ना तो सर्च में जाती है, आपकी वीडियो तो ना तो ब्राउज फीचर्स में जाती है, ना ही आपकी वीडियो को YouTube रिकमेंडेशंस में भेजता है, ना ही आपकी वीडियो वायरल होती है। आपकी वीडियो पर बस चार से पाँच, दस, पंद्रह व्यूज़ आकर के रुक जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सौ व्यूज़ आकर के रुक जाते हैं और वो वीडियो बेकार हो जाती है। चाहे आपने कितनी मेहनत से वीडियो उसको बनाए हो लेकिन वो वीडियो बेकार हो जाती है। फिर आपका जो है डीमोटिवेशन स्टार्ट हो जाता है, यार मैं वीडियो बना रहा हूँ लेकिन मेरी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहा है। आखिर कुछ तो ऐसी गलती कर रहे हो जिसकी वजह से YouTube आपकी वीडियो को लोगों के पास में भेज नहीं रहा। आपको मैं कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने अपना YouTube channel open किया हुआ है। अब देखेंगे कि मेरे जो व्यूवर्स हैं यहाँ पर क्या लिखा गया है, how viewers find you. अब मेरे वीडियोज़ को जो व्यूवर्स हैं वो कैसे फाइंड आउट करते हैं, मतलब मेरी वीडियोज़ को कैसे वो देखते हैं। सबसे ज़्यादा है यूट्यूब सर्च से। यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, यूट्यूब सर्च से मेरी वीडियो को लोग ज़्यादा देखते हैं। इसके बाद है ब्राउज फीचर्स में, यूट्यूब मेरी वीडियोस को लोगों के सामने भेजता है, लोगों को भेजता है कि ये वाली वीडियो देखो। इसके बाद सजेस्टेड करता है, सजेस्टेड का मतलब तो साफ है कि यूट्यूब सजेस्ट कर रहा है कि आप इस वीडियोस को देखिए। इसके बाद है यूट्यूब अदर फीचर्स में, बाद बाकी के और भी तरीके से वीडियो को देखते हैं, मतलब मेरे वीडियोस को। अब नए यूट्यूबर जब वीडियो अपलोड करते हैं तो उनकी वीडियो पर व्यूज़ ही नहीं आते क्योंकि वो आपकी वीडियो जो है सर्च में ही नहीं जाती। तो आखिर कुछ तो ऐसी गलती कर रहे होगे दोस्तों जिसकी वजह से आपकी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आते। और आज की इसी वीडियो में मैं आपको एकदम अच्छे तरीके से बताऊंगा, जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूं आपको मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लेके जाता हूं। देखिए मैं यहाँ पर सर्च करता हूं active rahul, ठीक है, मैंने active rahul सर्च किया, मेरी वीडियोज आ गई। अब वीडियो पर मैं आप जाकर दिखाता हूँ तो देखिए पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, छब्बीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चौरासी हज़ार, तैंतीस हज़ार, हज़ारों में व्यूज़ आ रहे हैं। इसके बाद पॉपुलर वीडियो पे मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए मिलियन में व्यूज़ आ रहे हैं, one point three, one point two, one million, नौ लाख, आठ लाख, दस लाख, इस तरह से व्यूज़ आ रहे हैं। या फिर आपसे मैं कुछ अलग तरीके से वीडियो अपलोड करता हूँ तब जाकर के मेरे वीडियो पर व्यूज़ आते हैं। तो चिंता मत कीजिए, आपकी अगर वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं तो आज मैं आपको एकदम बिल्कुल सही तरीका video upload करने का बताऊंगा। अगर आपकी वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप गलत तरीके से वीडियो को अपलोड कर रहे हो, जिसकी वजह से आपकी वीडियो को यूट्यूब रिकमेंडेशंस में नहीं भेज रहा है, ना तो ब्राउज फीचर्स में भेज रहा है, ना ही यूट्यूब आपकी वीडियो को सर्च में भेजता है। आप गलत तरीके से वीडियो अपलोड करते हो। तो चिंता मत कीजिए, अगर आप नए हो यूट्यूब पर अपना चैनल स्टार्ट किए हो, आपको कुछ भी नहीं आता, या आप बहुत दिनों से वीडियो अपलोड कर रहे हो तो आप गलत तरीके से कर रहे हो। आज मैं जो तरीका आपको सिखाने वाला हूँ एकदम से परफेक्ट तरीका है, सीख जाओगे और उस तरह से वीडियो अपलोड करोगे तो आपकी भी वीडियो पर व्यूज आएंगे, आपकी वीडियो सर्च में जाएगी, ब्राउज फीचर्स में जाएगी, सजेस्टेड में जाएगी। जैसे मैं करता हूँ सेम उसी तरह से आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए आपको प्लस वाला आइकन जो मिलेगा ना, इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए create a short, upload a video, go live, create a post. तो आपको यहाँ पर अपलोड अ वीडियो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अपलोड अ वीडियो पे क्लिक करने के बाद आप जो वीडियो अपलोड करना चाहते हो, जैसे मान लीजिए जो भी आपकी वीडियो है उसको आपको अपने वीडियो को यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस वीडियो को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद अब देखिए ध्यान से देखिएगा मेरी बात को, ठीक है। मैं जो चीज़ बता रहा हूँ उसको आप ध्यान से समझना। लेकिन उससे पहले यार एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ यार, वीडियो को लाइक नहीं की हो तो लाइक कर देना बगल में, और सब्सक्राइब अगर नहीं की हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और बेल आइकन को प्रेस कर लोगे तो जो भी मैं video upload करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और आप वीडियो देख करके कुछ ना कुछ नया सीखोगे। तो यार सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मेरी वीडियो आ गई है। अब देखो इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, बहुत सारे सेटिंग्स करना है इसमें। तो इसको सिंपल से आपको क्या करना है, अपलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक। यहाँ पर देखिए मैंने अपलोड पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देखिए अपलोड पे क्लिक करने के बाद uploading to your video, see videos पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए हमारी वीडियो यहाँ पर अपलोड हो रही है। इससे पहले मैंने अपना एक वीडियो यहाँ पर अपलोड कर लिया था क्योंकि इसे अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर हमारी वीडियो अपलोड हो गई है। अपलोड होने के बाद अब हमको नेक्स्ट काम क्या करना है वो आपको मैं दिखाता हूँ। तो आपको जब आपकी वीडियो अपलोड हो जाए तो आपको क्या करना है कि वाई टी स्टूडियो इस तरह से ओपन करना है। वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए कंटेंट लिखा है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद हमारी जो वीडियो अपलोड हुई है यहाँ पर देखिए सामने हमारी वीडियो आ गई है, इस पर हम चलिए क्लिक कर देते हैं। अब क्लिक करने के बाद ध्यान से देखिएगा, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सारा चीज़ आप समझ जाइए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर हमें काम करना है और इसके बाद गूगल के क्रोम में भी हमको बहुत सारा काम करना है क्योंकि यहाँ से सारी सेटिंग होती नहीं। यहाँ पर जो भी सारी सेटिंग होगी उसको हम कर लेते हैं, बाद बाकी का हम गूगल क्रोम में करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर अपना वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है। वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए पेंसिल वाला आइकन मिला है, इसको हम चलिए क्लिक करते हैं। अब क्लिक करने के बाद देखिए हमारा यहाँ पर आ गया है क्या, टाइटल आ गया है, डिस्क्रिप्शन आ गया है, विजिबिलिटी आ गया है, ठीक है। इसके बाद मोनेटाइजेशन, आपका चैनल मोनेटाइज रहेगा तो यहाँ पर मोनेटाइजेशन रहेगा, ऑप्शन मिलेगा। अगर मोनेटाइज नहीं रहेगा तो यहाँ पर मोनेटाइजेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये थोड़ा सा तकलीफ वाली बात है, जल्दी से मोनेटाइज कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आता है ऑडियंस, इसके बाद आता है प्लेलिस्ट, इसके बाद आता है मोर ऑप्शन। यहाँ पर कई सारी चीज़ें, चलिए एक एक करके मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। अब जैसे मान लीजिए आपने कोई वीडियो अपलोड किया है या आपका ब्लॉग है या आपका कोई ऐसा चैनल है, कुकिंग चैनल या कुछ भी आपका चैनल है, उसे आप सर्च में लाना चाहते हो या आप चाहते हो कि सजेस्टेड में जाए या आप चाहते हो कि ब्राउज फीचर्स में जाए, तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, आपको अपने टाइटल पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। टाइटल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपको पता है। आपको मैं इस चीज़ को क्रोम ब्राउज़र में ले चल के आपको दिखाता हूँ। तो क्रोम ब्राउज़र के लिए आपको सबसे पहले गूगल ओपन कीजिए। इस तरह से आपका गूगल आ जाएगा और यहाँ पर ऊपर में लिखिए, आपको क्या लिखना है, studio dot you studio dot YouTube dot com, ठीक है। स्टूडियो यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे तो देखिए यहाँ पर आ गया studio dot YouTube dot com. इस तरह से इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, लॉगिन, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखोगे इस तरह से आएगा कंटिन्यू टू स्टूडियो, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपका जो वाई टी स्टूडियो है इस तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक। ओपन हो जाने के बाद में यहाँ पर देखिए इस तरह से जूम कीजिए। जूम करने के बाद यहाँ पर देखिए कंटेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए अब आपने जो वीडियो अपलोड किया है वहाँ पर आपकी वीडियो आ चुकी है। तो चलिए हम इस वीडियो को सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। इस पर इस तरह से क्लिक किया और यहाँ पर देखिए पेंसिल वाला आइकन मिला, इस पर हमको पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। अब क्लिक कर देने के बाद में अब देखिए टाइटल के बारे में आपको बता रहा था ना कि टाइटल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ के क्रोम ब्राउजर में देखिए, हम इस पर टाइटल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है इसको हम क्लिक करते हैं। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, अदरवाइज आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं। अब देखिए मैंने टाइटल पे क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, a catchy title can help you hook viewers. इसका मतलब समझते हो क्या है कि एक कैची टाइटल, जो भी आप टाइटल लिखते हो वो व्यूअर्स को हुक करता है। मतलब जैसे क्या कि मछली पकड़ते हुए आप लोगों ने देखा है ना, जब मछुआरा जो होता है वो गंगा जी में या पानी में मछली पकड़ने के लिए जो हुक डालता है तो हुक में कुछ वो चारा फंसा देता है, मछली उसको खाती है और उसमें फंस जाती है। तो उसी तरह से ये जो टाइटल है ना, ये हुक का काम करती है, आपके व्यूअर्स को अट्रैक्ट करती है, ठीक। इसके बाद में when you create video title it's a good idea. जब भी आप अपने वीडियो के टाइटल को क्रिएट करते हो, यह एक बहुत अच्छा आइडिया है टू इंक्लूड कीवर्ड्स। उसमें आप इंक्लूड कर दीजिए कीवर्ड्स। अपने वीडियो में जब आप कीवर्ड्स इंक्लूड कर दोगे तो वो वीडियो क्या होगा, एक तो सबसे पहले है कि जब कोई सर्च करेगा आपकी वीडियो को वो सर्च लिस्ट में आ जाएगा, और अगर कैची टाइटल लिखे रहोगे तो व्यूअर्स उसे पढ़ के अट्रैक्ट होंगे और आपकी वीडियो को क्लिक करेंगे। इसके बाद your audience is likely to use when looking for videos your like yours. कोई भी अगर आपके टाइटल के हिसाब से अगर यूट्यूब पे सर्च करता है, जो भी टाइटल आपने अपने वीडियो में डाला हुआ है उसमें जो कीवर्ड डाला हुआ है अगर वो मैच करता है तो आपकी वीडियो जब ऊपर में आ जाती है तो वो उसे क्लिक करके देखते हैं। ये टाइटल का काम हो गया। टाइटल नब्बे परसेंट इंपॉर्टेंट है वीडियो को वायरल करने के लिए। समझ में आई मेरी बात को? तो यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया ना कि टाइटल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब हम फिर से वाई टी स्टूडियो में चलते हैं। यहाँ पर आ गया। अब वीडियो को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमको क्या लिखना है, इस तेरह अगस्त दो हज़ार है, इसको हमको डिलीट करना है। अब डिलीट करने के बाद में हमें अपने टाइटल को लिखना है। ध्यान से देखिए टाइटल कैसे लिखते हैं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने जो वीडियो अपलोड किया हुआ है आप लोग को दिखाने के लिए, हम इसका टाइटल लिखते हैं। मान लीजिए आपका जो भी कैटेगरी हो उस हिसाब से यहाँ पर आप करना। अब जैसे मैं लिखूंगा, यहाँ पर क्या लिखा है, यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने देखिए, अब कोई अगर मान लीजिए एक नया यूट्यूबर आएगा, कोई भी अपना चैनल ओपन करना चाहेगा तो वो यूट्यूब पर क्या सर्च करेगा, यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, ठीक। तो ये यूट्यूब चैनल कैसे बनाए ये कीवर्ड हो गया और प्लस एक टाइटल भी हो गया। ध्यान से देखिएगा। इसके बाद में फिर यहाँ पर एक हमें इस तरह से डबल डंडा देना है, ठीक है। इसके बाद फिर हमको क्या लिखना है, यहाँ पर लिखेंगे डंडा देने के बाद में यहाँ पर न्यू चैनल कैसे बनाएं, ठीक, इतना हो गया। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि YouTube से पैसा कैसे कमाएं इसके बारे में भी सर्च करते हैं। तो आपको एक कीवर्ड ये भी लगा देना, YouTube। सबसे पहले हमको यहाँ पर डंडा लगाना पड़ेगा इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर अब हम फिर से दोबारा लिखेंगे YouTube से पैसा कैसे कमाएं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, हंड्रेड वर्ड्स लिखा गया है, ठीक है। इस हंड्रेड वर्ड्स में से आपको अस्सी या सत्तर वर्ड ही लिखना है, क्योंकि इससे आपका जो है वीडियो का टाइटल जो है पूरा दिखता है, कटा नहीं दिखता है, और आपकी वीडियो रैंक अच्छे तरीके से करती है, ठीक। अब इतना हो गया। इतना होने के बाद यहाँ पर ये जो टाइटल है, ये टाइटल तीनों कीवर्ड है। YouTube Channel कैसे बनाएं एक कीवर्ड हो गया, न्यू चैनल कैसे बनाएं एक कीवर्ड हो गया, और YouTube से पैसा कैसे कमाएं एक कीवर्ड हो गया। इन सारे कीवर्ड से लोग सर्च करते हैं, कभी ना कभी आपने भी इस कीवर्ड से सर्च किया होगा। तो इसके बाद में इस तरह से कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद में हमें इस टाइटल को अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देना है इस तरह से। ध्यान देखिए, इतना हो गया ना। तो अब क्या हो गया कि हमारा यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट काम हो गया, ठीक है। YouTube Channel कैसे बनाए इसका एक टाइटल हो गया और वही वाला डिस्क्रिप्शन में हमने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद में अब ध्यान से देख लीजिए, जब हमने टाइटल डिस्क्रिप्शन में वही सेम चीज़ डाल दिया, अब हमें टैग को ओपन करना है। यहाँ पर क्लिक करके मोर ऑप्शन में यहाँ पर देखिए टैग लिखा गया है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब सेम चीज़ जो टाइटल में लिखा गया है वही सेम चीज़ आपको तीनों चीज़ अपने टैग में भी डालना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, सब छोटे छोटे वर्ड में रहेगा, YouTube Channel कैसे बनाएं, ठीक है। एक हो गया। इतना लिखने के बाद यहाँ पर आप रिटर्न पे क्लिक करोगे, इंटर मारोगे, एक टैग बन गया, ठीक। इसके बाद में अब जैसे आपके चैनल का नाम जो भी है, मेरे चैनल का नाम है active rahul, तो अब मैं अपने चैनल का नाम लिखूंगा active rahul, ठीक है, क्योंकि लोग बहुत सारे लोग मेरे चैनल के नाम से भी सर्च करते हैं, तो आपका चैनल जो है उसको भी आपके चैनल का नाम यहाँ पर डाल करके एक टैग जरूर लिखना है। इसके बाद ध्यान से देखिए, अब यहाँ पर क्या हो गया कि हमारा टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग तीनों मैच हो गया, हो गया ना। तो अब इससे क्या होगा कि अगर कोई लिखेगा YouTube Channel कैसे बनाए, तो आपके टाइटल से मैच हो गया, टैग से मैच हो गया और डिस्क्रिप्शन से मैच हो गया, आपकी वीडियो शटाक से ऊपर में आ जाएगी। ये तो हो गया सर्च वाला काम। अभी इसमें और क्या क्या काम करना है, इतना काम हो गया। इसके बाद में हमें इस चीज़ को यहाँ पर सेव कर देना है। अब सेव करने के बाद में फिर से यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद में अब देखिए यहाँ पर एक ऑडियंस लिखा गया है, ठीक है। इस ऑडियंस वाले पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, it's made for kids, yes it made for kids. ये क्या है कि अगर आप ऐसी कोई वीडियो बनाते हो, कार्टून वीडियो बनाते हो या बच्चों टाइप वाली वीडियो बनाते हो, आप चाहते हो कि मेरे वीडियो को ज़्यादातर बच्चे लोग देखें, तो आपको अपने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। अगर आपकी कोई वीडियो है जो बच्चों वाली बनाते हो तो आपको इस पर सेलेक्ट करना है। अदरवाइज अगर आप ऐसी कोई वीडियो बनाते हो तो आप चाहते हो कि सब कोई देखे, बच्चे से लेकर के बूढ़े तक सब कोई देखे, किसी को रोक टोक ना हो, तो आप यहां पर लिख सकते हो yes it's not made for kids. यह बच्चों के लिए नहीं है, सबके लिए। YouTube समझ जाएगा कि आप किस टाइप की वीडियोस बनाते हो। आपको इन सभी सेटिंग्स पे क्लिक करना है। कई सारे लोग होते हैं ऐसे वीडियोस अपलोड करते हैं, कुछ भी सेटिंग नहीं करते हैं, आपकी वीडियो किसके पास में जाएगी, YouTube क्या समझेगा।
YouTube क्या समझेगा कि अपनी वीडियो को किसके पास में भेजना है, तो इन सभी सेटिंग्स को करना है। अब इसके बाद देखिए क्या लिखा गया, एज रिस्ट्रिक्शन एडवांस, इस पर क्लिक करना है। अब नीचे भी देखिए क्या लिखा गया, do you want to restrict your video to an adult audience. अब इसमें कई सारे लोग क्या करते हैं कि अपने वीडियो को जब ऐसे ही अपलोड कर देते हैं तो उसमें सेटिंग ये वाला रहता है, ये yes restrict my video to viewer over eighteen. अब जब ये वाला रहेगा तो ऑटोमेटिकली है कि आपका व्यूज डाउन हो जाएगा, क्योंकि अठारह साल से नीचे वालों के पास में वीडियो जाएगी नहीं। आप लोगों ने कभी इस तरह से ओपन करके देखा कि मेरी सेटिंग क्या है, तो यहाँ पर आपको इस पे सेटिंग करना है। क्या लिखा गया है, नो don't restrict, मेरी वीडियो को किसी के पास में रिस्ट्रिक्ट मत कीजिए। रिस्ट्रिक्ट मतलब क्या है, रोकिए मत, मेरी वीडियो को सभी के पास में जाने दीजिए, मेरी वीडियो सभी कोई देखना चाहते हैं। इसको आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में हमें बैक आना है। बैक आने के बाद हमको इस तरह से कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, विजिबिलिटी। विजिबिलिटी में आपको बाद में बताता हूँ जब पूरी वीडियो कंप्लीट हो जाएगी। अभी हमारी वीडियो यहीं तक हुई है। अब इसके बाद में हमें चलना है क्रोम ब्राउजर में। अब देखिए मोर ऑप्शंस में ही और कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, शॉर्ट रिमिक्सिंग। अगर यहाँ पर allow video and audio remixing करोगे तो आपके वीडियो पे भी कोई शॉर्ट वीडियो बना करके अपने चैनल पर वो अपलोड कर सकते हैं। अगर यहाँ पर लिखा गया अलाउ ओनली ऑडियो रिमिक्सिंग, अगर आप इसको अलाउ करते हो तो आप जो बोलोगे उसका ऑडियो बना करके कोई अपनी वीडियो पर अपलोड कर सकता है, अपने चैनल पर अपलोड कर सकता है। और don't allow में कोई भी अपने आपके वीडियो को मतलब शॉर्ट में क्रिएट नहीं कर सकता है, इसका यही मतलब है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो कई सारे लोग नहीं करते हैं अपनी वीडियो में, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए कैटेगरी क्या है, आपके चैनल की कैटेगरी जो है, बहुत सारे लोग आपके अपने चैनल की कैटेगरी ही गलत डालते हैं। अब डाल रहे हैं ब्लॉग और कैटेगरी है कुछ और, डाल रहे हैं एंटरटेनमेंट वाली कैटेगरी कुछ और है, डाल रहे हैं कॉमेडी वीडियो कैटेगरी कुछ और है, डाल रहे हैं टेक वीडियो कैटेगरी कुछ और है। गलत गलत चीजें जब करोगे तो यूट्यूब को समझ में ही नहीं आएगा कि आपकी कैटेगरी क्या है। वो आप मान लीजिए बना रहे हो कॉमेडी वीडियो तो भेज रहा है कि साइंस वालों के पास में भेज रहा है, टेक वालों के पास में भेज रहा है, अब उनको क्या इंटरेस्ट है उसमें। अब मान लीजिए आप बना रहे हो कि एंटरटेनमेंट वाली वीडियो बना रहे हो, अब आपकी वीडियो को भेज रहा है शेयर मार्केट वालों के पास में, तो आपकी वीडियो को जाहिर सी बात है ना कोई दिखेगा नहीं, वो स्किप करके हटा देगा। अब वहाँ पर एक इंप्रेशन की वजह से आपका वीडियो डाउन हो गया, दस लोगों ने आपकी वीडियो को इसी तरह से स्किप कर दिया, आपकी वीडियो गई, खत्म। तो यहाँ पर आपकी कैटेगरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप कौन सी कैटेगरी में अपने वीडियो को रखना चाहते हो। अगर आप मान लीजिए ब्लॉग बनाते हो तो आप पीपुल एंड ब्लॉग में रख सकते हो। अगर मान लीजिए आपका आ, कोई आ, जैसे न्यूज़ से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हो तो यहाँ पर आप न्यूज़ एंड पॉलिटिशियंस में रख सकते हो। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर एंटरटेनमेंट वाली वीडियो बना रहे हो, कॉमेडी वाली, तो एंटरटेनमेंट रख सकते हो। अगर आप यहाँ पर फिल्म से रिलेटेड कोई मूवी से रिलेटेड कोई वीडियो बनाते हो तो यहाँ पर आपको फिल्म एंड एनिमेशन पे रखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कोई सिखाते हो, एडिटिंग वगैरह सिखाते हो, ठीक है। और अगर मान लीजिए आपका गेमिंग चैनल तो गेमिंग में। अगर आप कुछ how to style में सिखाते हो कि how to create hair style, how to create, जैसे मान लीजिए तो आपको इसमें करना है how to style में। म्यूजिक से रिलेटेड है तो आप म्यूजिक में रखोगे, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे एजुकेशन से रिलेटेड है तो एजुकेशन से, कॉमेडी टाइप में है तो यहाँ पर देखिए आपको कॉमेडी दिया गया है। कार वार से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो तो यहाँ पर देखिए कार से रिलेटेड दिया गया है। अब मेरा यहाँ पर क्या है, टेक चैनल है तो यहाँ पर मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड यहाँ पर रखूंगा। इतना हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, कॉमेंट। कॉमेंट पे क्लिक करिए तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, choose a setting for this video. आप अपनी वीडियो पर किस टाइप का कमेंट चाहते हो, आप चाहते हो कि सब कोई जो मन करे वो कमेंट कर दे, उसमें लिंक भी डाल दे, आलतू फालतू कमेंट्स करे, तो यहाँ पर आप अलाउ ऑल कमेंट्स कर सकते हो, इस पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है। और अगर चाहते हो कि आपकी वीडियो पर कोई आलतू फालतू कमेंट ना करे, ना लिंक को कमेंट करे, आपकी वीडियो अच्छा परफॉर्म करे, क्योंकि अगर आलतू फालतू वीडियो कमेंट लोग करेंगे तो यूट्यूब क्या करता है, उसे होल्ड पे कर दे करने लगता है, तो आपकी वीडियो का रीच डाउन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि hold potentially inappropriate comments for review. आप रिव्यू कर सकते हो वाईटी स्टूडियो में जाकर के कि हाँ ये कमेंट सही है, अप्रूव कर दीजिए। और अगर यहाँ पर क्या कर सकते हो, होल्ड ऑल कमेंट, यहाँ पर अगर कर दोगे तो आपके वीडियो पर कोई भी कमेंट नहीं दिखाई देगा। आपको आपके वाईटी स्टूडियो में कमेंट दिखाई देगा, लेकिन जब कोई व्यूअर्स आपकी वीडियो को देखे तो कोई कमेंट यहाँ पर दिखाई नहीं देगा, ठीक। तो आपको यहाँ पर इस तरह से रखना हुआ है। और डिसेबल कमेंट करना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर सकते हो। तो हमेशा आपको इस बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, होल्ड पोटेंशियल इनअप्रोप्रिएट कमेंट। सबका कमेंट आएगा, अगर कोई इसमें आलतू फालतू गाली गलौज करेगा तो वो कमेंट्स यहाँ पर नहीं दिखेगा। इसके बाद में अब यहाँ पर देखिए क्या है, सो how many viewers, ये वाला ऑप्शन है, so how many viewers like this video. अगर इस पर आप क्लिक करोगे तो जितने लोग आपकी वीडियो को लाइक करेंगे वो दिखेगा। अभी जैसे आपको मेरी वीडियो पर कितने लाइक दिख रहे हैं वो दिख रहा है, तो यहाँ पर अगर इस ऑप्शन को अनटिक करोगे तो दिखाई नहीं देगा, तो इसको हमेशा टिक करके रखो। अब इसके बाद यहाँ पर लाइसेंस एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इसको क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस। आप जब भी कोई वीडियो बनाओ, आपका खुद का कंटेंट रहे तो हमेशा स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ही रखिए। और एक है कॉमन क्रिएटिव एट्रीब्यूशन। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि जैसे मान लीजिए कोई भी कंटेंट बना रहे हो, अगर ये वाला लाइसेंस आपका रहता है तो आपकी वीडियो को कॉपी करके वो अपने चैनल पर भी डाल सकता है, दूसरा कोई भी आपकी वीडियो को कॉपी करके डाल सकता है, उस पर आप क्लेम नहीं कर सकते हो। अब जैसे मान लीजिए आपने वीडियो बनाया, आपकी वीडियो पे सौ व्यूज, दूसरा कोई आपकी वीडियो को कॉपी करके अपलोड कर दिया, उसके वीडियो पे आ गए एक लाख व्यूज, तो उसे आप क्लेम नहीं कर पाओगे अगर ये कैटेगरी रहेगी। हमेशा आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस रखना है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, अलाउ एम्बेडिंग, इसको आपको टिक करना है। कई सारे लोग इसको टिक नहीं करते और मैंने कई सारे वीडियो में बताया हुआ है। इसका मतलब होता यह है कि दोस्तों कि आप अपनी वीडियो, आपकी वीडियो जो है ना यूट्यूब के अनदर प्लेटफॉर्म पर भी चल सकती है। इतना आपको करके आपको यहाँ पर अपनी वीडियो को कर देना है सेव, ठीक। अब इसके बाद में आपको यहाँ पर थंबनेल भी लगा लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए इस तरह से थंबनेल भी आपको कोई लगा लेना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं आपको जस्ट दिखाने के लिए, देखिए गदर टू मूवी मैं देखने गया था अपने ब्लॉग चैनल का, तो यहाँ पर मैं वो थंबनेल बनाया था, इसी थंबनेल को यहाँ पर मैंने लगा के सेव कर दिया। आपका जो थंबनेल हो यहाँ पर आप लगा सकते हो। अब बाकी का काम क्या करना है वो चलिए मैं आपको बताता हूँ क्रोम में। अब देखिए मैंने टाइटल हो गया, देखिए यहाँ पर मेरा डिस्क्रिप्शन भी हो गया, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, शो मोर पे क्लिक करेंगे। शो मोर पे क्लिक करने के बाद अब देखिए यहाँ पर कई सारे सेटिंग आपको करना है। टैग भी हो गया, टैग भी लगाना मैंने बता दिया। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, ये लैंग्वेज देखिए क्या लिखा गया, ये लैंग्वेज एंड कैप्शन सर्टिफिकेट में अब आपकी वीडियो का लैंग्वेज क्या है। यहाँ पर देखिए मैंने हिंदी सेलेक्ट किया हुआ है, आपका लैंग्वेज जो भी रहे। यहाँ पर देखिए बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं, हिंदी इंडिया में हो तो इंडियन लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, हिंदी आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर कैप्शन सर्टिफिकेट में आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आपको नन ही रखने देना है, ठीक है। टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज, यहाँ पर भी आप सेलेक्ट कर सकते हो कि आपके टाइटल और डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज क्या है। तो यहाँ पर देखिए आप हिंदी सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपको क्या कर लेना है, हिंदी हिंदी सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि YouTube समझ जाएगा कि आपकी वीडियो को सिर्फ हिंदी बोलने वाले, हिंदी पढ़ने वाले, हिंदी वीडियो देखने वालों के पास में ही भेजना है और किसी के पास में नहीं भेजना है, ठीक। इंडिया में सभी लोग हिंदी जानते हैं तो इंडिया में सभी के पास में आपकी वीडियो को भेजेगा। आउट ऑफ कंट्री में भी जो लोग रहेंगे वो भी हिंदी अगर जानते रहेंगे, हिंदी वीडियो देखते रहेंगे, तो उनके पास में भी आपकी वीडियो को भेजेगा यूट्यूब, ठीक। इसके बाद में रिकॉर्डिंग डेट एंड लोकेशन, आप चाहो तो इसको दे सकते हो, अदरवाइज आप नहीं भी दे सकते हो। लाइसेंस के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर देखिए अलाउ एडिटिंग के बारे में पहले मैंने आपको बता दिया था, इसको आपको करना है। इसके बाद में एक सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है दोस्तों, इसको कई सारे लोग भूल जाते हैं करना, जिसकी वजह से आपकी वीडियो पर व्यूज नहीं आता है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, ये जो टिक मैं अनटिक अभी किया हुआ हूँ, क्या लिखा गया है, publish to subscription feeds and notify subscription. अगर यहाँ पर आपका ये अनटिक रहेगा तो आप जब video upload करोगे तो किसी के पास में नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। इसको आपको टिक करना है, जब आप video upload करोगे तो जितने भी आपके सब्सक्राइबर है सबके पास में नोटिफिकेशन जाएगा। इस सेटिंग को आपको ध्यान से देख लेना है, ठीक है। शॉर्ट रिमिक्सिंग का आपको मैंने पहले वाईटी स्टूडियो में बता दिया है, कैटेगरी के बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया है, ठीक है। कमेंट्स एंड रेटिंग के बारे में मैंने आपको पहले ही सब कुछ बता दिया है। इतना सब कुछ हो गया। अब जब वीडियो आप अपलोड करने लगोगे तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, सब टाइटल। अगर आप चाहते हो अपने वीडियो में सब टाइटल ऐड करना तो आप सब टाइटल ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आप इसे छोड़ देना है। यहाँ पर देखिए और दो सेटिंग है। एंड स्क्रीन, आप अपने एक वीडियो से दूसरे वीडियो पर व्यूज व्यूज दे सकते हो। जैसे मान लीजिए अभी मैं ये जो वीडियो अपलोड किया हूँ तो इसके एंड स्क्रीन में आप देखोगे कि दो तीन वीडियो आपको मिल जाएंगे, तो आप मेरे इस वीडियो को देखते थे उस वीडियो पर भी जा सकते हो, तो यहाँ से लग जाएगा। तो इसको आप एलिमेंट यहाँ पर देखिए एंड स्क्रीन पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पर भी आप इस तरह से वीडियो लगा सकते हो, ठीक। लगाने के बाद यहाँ पर आप इस तरह से सेव कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर बचा आपका एंड स्क्रीन I card, ठीक है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी आप वीडियो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इस पर आप क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोई भी आपकी वीडियो लगे इस पर इस तरह से क्लिक कर दोगे, आपकी वीडियो लग गई। इतना सब काम हमारा हो गया। अब इसको आप यहाँ पर सेव कर दीजिए। अब हम डिस्क्रिप्शन बताते हैं कि डिस्क्रिप्शन कैसे लगाना है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है। आपको समझाना मेरा सबसे बड़ा उत्तरदायित्व है, आपको समझाना मेरा सबसे बड़ा काम है कि आपको समझ में आना चाहिए। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई। अब हमें डिस्क्रिप्शन लगाना है क्योंकि आपकी वीडियो का डिस्क्रिप्शन अगर सही नहीं रहेगा तो आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी। तो चलिए वाईटी स्टूडियो में चलते हैं। तो सिंपल से मैं क्या करूंगा, यहाँ पर देखिए मैंने डिस्क्रिप्शन अच्छे तरीके से लगा करके रखा हुआ है, देखिए अपने किसी भी एक वीडियो से मैं डिस्क्रिप्शन को उठा लेता हूँ। इस वीडियो पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए अपने इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मैंने लगाया हुआ है। तो अभी देखिए जैसे इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन मैंने क्या लगाया हुआ है, Instagram का मैंने लिंक लगाया हुआ है, ठीक है, अपना टेलीग्राम का लिंक लगाया हुआ है, Facebook पेज का लिंक लगाया हुआ है और कई सारे वीडियो का यहाँ पर मैंने देखिए लिंक इस तरह से लगाया हुआ है। तो इसको हम सिंपल से इस तरह से कॉपी कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन को ओपन कीजिए, ओपन करने के बाद यहाँ पर इस तरह से आइए और इसको पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। अब सबसे पहले मैं जो अपने पुरानी वीडियो का है वो हटा देता हूँ कीवर्ड, क्योंकि ये दूसरी वीडियो है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से सेलेक्ट करूँगा और ये वाला कट कर दूंगा। और भी कई सारे यहाँ पर देखिए मैंने हैशटैग लगाया हुआ है, इन सभी हैशटैग को मुझे हटाना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि आपको अपने वीडियो में हैशटैग कैसे लगाना है। अभी देखिए यहाँ पर मैं मेरे चैनल का जो वीडियो का टाइटल है यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मैंने डाला हुआ है। इसके बाद यहाँ पर Instagram का, ठीक है, टेलीग्राम का, अपने सेकंड चैनल का ब्लॉग, इस तरह से आपको भी अपने वीडियो का यहाँ पर लिंक लगा देना अगर आप लगाना चाहते हो। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह से हैशटैग लगाइए। हैशटैग लगाने के बाद में आपकी वीडियो का क्या टाइटल है, यूट्यूब चैनल ना, यूट्यूब चैनल। तो जब टाइटल में आपने यूट्यूब चैनल लिखा हुआ है उसी तरह से आपको यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं एक इस तरह से टैग लगाना है, हैशटैग लगाना है आपको अपने डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, टाइटल में नहीं लगाना है, कई सारे लोग टाइटल में लगाते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, हैशटैग, फिर अपने चैनल का नाम, यहाँ पर देखिए active rahul मैंने लिखा। अब कोई मेरे चैनल का नाम अगर active rahul सर्च करेगा तो ये वीडियो मेरे जो है उसके सामने आ जाएगी, ठीक है। इस तरह से आपको हैशटैग लगाना है, एक दो हैशटैग यहाँ पर इस तरह से आपको लगा देना है। इसके बाद यूट्यूब इस तरह से लगा दोगे। अब आपकी जो वीडियो है वो पूरे तरीके से कंप्लीट हो चुकी है, आपको सेव कर देना है। अब सेव करने के बाद आपको तुरंत ही अपलोड नहीं करना है कि यार जैसे ही मैंने वीडियो बनाया सब कुछ किया इसके बाद वीडियो को तुरंत सेव अपलोड पब्लिक कर दिया। आपको एक टाइम पर पब्लिक करना है, जिस दिन जिस टाइम पर आप रेगुलर पब्लिक करो। जैसे मान लीजिए आप सुबह आठ बजे करना चाहते हो तो आठ बजे करो, शाम के चार बजे करना चाहते हो तो चार बजे करो, छः बजे करना चाहते हो तो रोज छः बजे ही करो। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप video upload करोगे तो आपकी गारंटी है कि आपकी वीडियो सर्च में जाएगी, रिकमेंडेड में जाएगी, ब्राउज फीचर्स में जाएगी, सजेस्टेड में जाएगी और यूट्यूब आपकी वीडियो पर अच्छे तरीके से व्यूज़ लाना स्टार्ट कर देगा। आपकी वीडियो का इंप्रेशन भी बहुत अच्छे तरीके से जाएगा क्योंकि आप प्रॉपर सही तरीके से video upload करते हो, ठीक है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो यार प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।